हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे आपकी थर्ड क्लास की जो न्यू NCERT की बुक आई है इंग्लिश की santoor, उसका चैप्टर नंबर टेन। तो चैप्टर का नाम है नाइट, लेकिन ये आपकी जो फोर्थ यूनिट शुरू हुई है यहाँ पे, तो उससे पहले चैप्टर के शुरू होने से पहले एक स्टोरी सी दी हुई है, इसका नाम है द स्काई। तो इसमें एक पिक्चर दी हुई है, दिख रही है ये जो पिक्चर दिखा रखी है, इसमें ये शॉप है इधर और शिप्स है ये। तो ये पिक्चर दिखाई है, अब कुछ बच्चे खेल रहे हैं, ये आदमी फ़ोन पे बात कर रहा है, इस तरीके की पिक्चर। तो यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस पूछ रखे हैं इस पिक्चर के बारे में। तो इसमें फर्स्ट है, what can you see in both sides of the street. तो स्ट्रीट यानी सड़क के दोनों साइड बताना है हमें क्या क्या है। तो यहाँ पे है ये शॉप्स है, दिख रही है लाइन से यहाँ शॉप्स बनी हुई है, और यहाँ पे ये हाउसेज भी हैं। तो हमने यहाँ लिख दिया यहाँ पे कि शॉप्स है and houses. Question number second है, why are there two dustbin, do you know why one is blue and the other is green in colour. तो देखते हैं दो डस्टबिन कहाँ है पिक्चर में, हम्म, ये रे देखिए ये, तो ये दो डस्टबिन है। तो इसमें एक में है ब्लू, ब्लू डस्टबिन, एक है ग्रीन। तो एक में डाला जाता है ड्राई यानी सूखा कूड़ा, और एक में डाला जाता है गीला, जैसे जो गीला कूड़ा होता है ना वो एक में डाला जाता है और एक में सूखा कूड़ा डाला जाता है। इसलिए यहाँ पे कितने डस्टबिन रखे हैं, दो डस्टबिन रखे हैं। नेक्स्ट देखते हैं और क्या पूछा है इसमें। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, why is the man in dark glasses holding a white stick. देखिए ये इसमें जो आदमी दिखाया हुआ है ना यहाँ पे, इसने क्या किया है, एक स्टिक होल्ड, एक स्टिक पकड़ रखी है और ये ग्लासेस पहन रखे हैं डार्क कलर के। तो क्यों पहन रखे हैं इसने, क्योंकि ही इज ब्लाइंड, क्योंकि वो देख नहीं सकता, इसलिए वो एक छड़ी की सहायता से चल रहा है और उसने ऐसे ग्लासेस यानी कि चश्मे लगा रखे हैं। फोर्थ है, do you know which toy the boys are playing with. तो देखते हैं पिक्चर में जो बॉयज हैं वो कौन से टॉयज के साथ खेल रहे हैं। देखिए इनके हाथ में ये क्या है, लट्टू, जिसे इंग्लिश में कहते हैं स्पिनिंग टॉप, ये यहाँ पे लिख दिया हमने। फिफ्थ है, how many bullock cart are there in picture. देखते हैं कितनी बुलक कार्ट है। ये है, ये रही यहाँ पे, ये है वन, ओनली वन। तो हमने यहाँ लिख देंगे यहाँ पे कि only one bullock cart in their picture. Six है, name the different animals in the picture. तो जो जो एनिमल इस पिक्चर के अंदर आए हैं उसका हमें नाम लिखना है। एक तो हो गया ये bull, dog, cat and sheep. ये देखिए ये रही यहाँ पे, ये रही कैट, और यहाँ पे ये है डॉग, नेक्स्ट ये ऋषिप, यहाँ पे ये भी डॉग दिख रहा है, ये है बुल। चलिए अब आगे देखते हैं। ये अब हमारा चैप्टर शुरू होता है नाइट। तो ये है हमारा टेंथ चैप्टर जिसका नाम है नाइट। चलिए इसे रीड करते हैं। The sun that shines all day so bright. तो सन क्या होता है? सन होता है सूरज, तो शाइन होता है चमकना। तो सूरज क्या होता है? पूरे दिन क्या करता है? ब्राइट और शाइन यानी कि चमकता रहता है। I wonder where it goes at night. मैं सोचता हूँ कि रात में कहाँ चला जाता है। It sinks behind a distant hill. तो सिंक मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है छिपना। तो बिहाइंड यानी पीछे, तो हिल होता है पहाड़ी, तो किसके पीछे छुप जाता है वो? वो छुप जाता है एक पहाड़ी के पीछे। मतलब ऐसा लगता है कि ये रात को किसी पहाड़ी के पीछे छिप जाता है। And all the world grows dark and still. और जो पूरे वर्ल्ड में क्या होता है, सन के छिप जाने से डार्क यानी कि अंधेरा हो जाता है, स्टिल, और ऐसा ही अंधेरा बना रहता है। कब तक? जब तक कि सन वापस नहीं आ जाता। ठीक है, जैसे कि ये पहाड़ी हम जैसे पिक्चर में ड्रॉ करते हैं ना, इस तरीके से ये पहाड़ी बनाते हैं, उसके पीछे ये सन होता है। तो क्या होता है, ऐसा दिखता है कि जैसे ये सन इस पहाड़ी के पीछे सिंक हो रहा है यानी छिप रहा है। आगे देखते हैं स्टोरी में। And then I go to bed and sleep. जब सन छुप जाता है तो मैं क्या करता हूँ, अपने बेड पे जाता हूँ और स्लीप यानी कि सो जाता हूँ। Until the day begins to peep. Peep होता है झलक या मतलब थोड़ा सा दिख जाना। अंटिल यानी जब तक जो नया दिन है वो शुरू नहीं हो जाता, जब तक कि मुझे सुबह की झलक नहीं मिल जाती, मतलब दिन नहीं निकल आता, तब तक मैं क्या करता हूँ, सोता हूँ। And when my eyes open, and when मतलब जब मेरी आईज ओपन होती हैं, आंखें खुलती हैं, I see the sun is shining down on me. तब मैं क्या देखता हूँ कि सन उग गया है और वो चमक रहा है, शाइनिंग डाउन ऑन मी, और मेरे ऊपर ही वो चमक डाल रहा है, ऐसा लगता है मुझे। अभी देखिए ये तो खत्म हो गई इसकी स्टोरी। अब इसमें कुछ न्यू वर्ड्स दिए हुए हैं। फर्स्ट है वंडर। वंडर माने होता है आश्चर्य, डिस्टेंस माने होता है दूर, और पीप माने होता है झलक, थोड़ी सी झलक दिखाना, मतलब कोई चीज़ हो जो थोड़ी सी दिख जाना। लेट अस थिंक, चलिए इसके कुछ क्वेश्चन आंसर देखते हैं। इसमें ए है answer the following. Question number one है where does the sun go after the end of the day. तो इसमें बताना है कि जब दिन खत्म होता है, जो सन होता है, सूरज होता है, वो कहाँ चला जाता है। तो इसका आंसर ये लिखा है it sinks behind the distance hill. वो एक किसी हिल यानी पहाड़ी के पीछे छिप जाता है।
क्वेश्चन नंबर टू है which among the following needs the sun and why. तो इसमें ये कुछ दे रखे हैं, इसमें चीजें ए पे है sunflower, toys, plant, table and children. इसमें बताना है किस किस को सन की यानी सूरज की जरूरत होती है, वाई यानी कि और क्यों होती है। ए है सनफ्लावर, तो जो सनफ्लावर होता है सूरजमुखी का जो फूल होता है उसे सन की जरूरत की होती है। It needs the sun to carry out photosynthesis. Photosynthesis क्या होता है? प्रकाश संश्लेषण की एक प्रक्रिया होती है जिसमें जो फ्लावर होता है वो क्या करता है, अपना फूड बनाता है, इसलिए उसे सन की जरूरत होती है। और आपने देखा होगा जो सूरजमुखी का फूल होता है उसका मुंह सन की तरफ ही हो जाता है। अगर सन जहाँ पे भी जाता है ना सूरजमुखी का फूल, उसके तरफ ही उसका मुंह हो जाता है जहाँ पे सन होता है। बी है टॉयज, टॉयज को सन की जरूरत नहीं होती है। सी पे है प्लांट्स, तो प्लांट्स यानी पेड़ पौधों को सन की जरूरत होती है, क्यों? They need sunlight for produce food, वो अपना खाना बनाने के लिए उन्हें किसकी जरूरत होती है? सन की जरूरत होती है। तो ये किसके बारे में? प्लांट्स के बारे में है ये। अब नेक्स्ट देखते हैं चिल्ड्रन, यानी कि फिर डी पे है टेबल। क्या टेबल को सन की जरूरत होती है? नहीं, टेबल को सन की जरूरत नहीं होती है। तो लास्ट है सी ई वाला है चिल्ड्रन। चिल्ड्रन यानी बच्चे, उनको सन की जरूरत होती है। Yes, sun sunlight is essential for vitamin D. तो हमें सनलाइट से एक विटामिन मिलता है जिसका नाम है विटामिन डी। उससे क्या होता है, उससे हमारी जो हड्डियां होती हैं वो मजबूत रहती हैं। इसलिए हम, आपको पता है ना, सर्दियों में धूप में बैठते हैं, एक तो हमें सर्दी से भी बचाता है वो, और ऊपर से हमारी जो हड्डियां होती हैं उनको विटामिन डी मिलता है जिससे वो मजबूत रहती है। इसलिए चिल्ड्रंस को भी विटामिन डी की ज़रूरत होती है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, the poem talks about the sun in the sky, what else do you see when you look up at the sky. तो ये पोएम में किसके बारे में बताया? सन के बारे में बताया है कि सन कहाँ होता है, स्काई के अंदर होता है। What else do you see when you look up at the sky, मतलब सन के अलावा आपको स्काई में और क्या क्या चीज़ें दिखाई देती है, आसमान में और क्या चीज़ें दिखाई देती है। तो यहाँ पे हमने लिखा है कि सन के अलावा beside the sun one can see, हम देख सकते हैं क्लाउड होते हैं, बादल होते हैं, बर्ड्स चिड़िया भी दिखाई देती है, स्टार होते हैं और मून, ये सब चीज़ें हमें दिखाई देती है। बी है थिंक एंड आंसर, इसमें हमें सोचना है और उसका आंसर करना है। इसका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, what different colours do we get see during sunrise and sunset. Sunrise होता है सन का उगना यानी सूरज का निकलना, सनसेट होता है सूरज का छिपना, जब शाम होती है तो क्या होता है, सूरज छिप जाता है, उसे क्या कहते हैं, सनसेट। तो आपको बताना है what different colours do we get see during, तो जब सन निकलता है और सन छुपता है तो हमें कौन कौन से कलर उस समय दिखाई देते हैं आसमान में। तो इसका आंसर ये यहाँ लिखा है।
During sunrise and sunset we can see various shades of red. एक तो हमें रेड कलर दिखाई देता है, ऑरेंज, पिंक, पर्पल, और हम येलो कलर भी लिख सकते हैं, येलो भी दिखाई देता है। ठीक है, आप इसमें लिख लेना। नेक्स्ट है question number two, what do you see when you look at the sky at night. तो आपको जब आप रात में स्काई यानी आसमान की तरफ देखते हैं तो आपको क्या दिखाई देता है? इसका आंसर है at night we can see moon, stars and clouds, कि हमें चाँद दिखाई देता है, स्टार्स दिखाई देते हैं और क्लाउड्स दिखाई देते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है how do you feel when you open your eyes in the morning. जब आप सुबह उठते हैं, आप अपनी आँख खोलते हैं मॉर्निंग में, तो आपको कैसा फील होता है, कैसा लगता है? तो हमें लगता है, जैसे इसका आंसर लिखा है, वन माइट फील रिफ्रेश्ड और स्टिल स्लीपी। एक तो हमें तरोताजगी महसूस होती है जब हम सुबह सो के उठते हैं, और कभी-कभी क्या होता है हमें नींद भी आ रही होती है, है ना। कभी-कभी क्या होता है कि हमारी नींद पूरी नहीं होती है तो हमें नींद भी आती है। इसके अलावा आपको जैसा फील होता है आप वो लिख सकते हैं, जरूरी नहीं आपको यही आंसर लिखना है। क्वेश्चन नंबर फोर है imagine a day when the sun does not come out, talk about how the day would be. तो आपको इमेजिन करना है कि अगर मान लो किसी दिन सन उगता है तो उस दिन कैसा लगेगा आपको, उस दिन कैसा होगा अगर उस दिन सन ना निकले। A day without sun might be cold and dark. अगर जिस दिन सन नहीं निकलेगा उस दिन क्या होगा, उस दिन कोल्ड यानी ठंड होएगी और डार्क, हर तरफ क्या होगा, अंधेरा होगा, और हर, हमें हर समय क्या करना पड़ेगा, लाइट जला के रखनी होगी। अगला देखते हैं, let us play a game. चलिए ये गेम दे रखा है, इसमें ये गेम खेलते हैं। Let us play a fun game called a I spy. चलिए एक फन, एक मजेदार गेम खेलते हैं जिसका नाम क्या है, I spy. We are going to take turns to be spies, मतलब जिसकी भी टर्न होगी वो क्या बनेगा, स्पाइस बनेगा। The spy secretly chosen something in the room and gives everyone a clue. तो जो स्पाई बनेगा, जिसकी टर्न होगी, वो क्या करेगा, रूम में से कोई सी भी एक चीज को चुपचाप चूज कर लेगा, ठीक है, और उसके बारे में और बाकी बच्चों को उसके बारे में क्लू देगा कि जैसे वो चीज़ दिखने में कैसी है, उस चीज़ का कलर कैसा है, बाकी बच्चे क्या करेंगे, उसको ढूंढेंगे। तो चलिए पढ़ते हैं। The spy started by saying, तो जो, अ, टर्न देगा, जो स्पाई बनेगा, जो टर्न देगा वो क्या बोलेगा, I spy with my little eyes something that is and gives a clue. क्या करेगा फिर, क्लू देगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि गेम कैसे खेलना है इसमें बता रखा है।
I spy something that is blue. मान लो उसने टर्न दी, उसने बोला I spy something that is blue, मतलब ऐसी चीज़ ढूंढनी है जो ब्लू है। तो जो बाकी के बच्चे होंगे, then everyone looks around and tries to find something that is blue. तो कमरे में जो भी चीज़ ब्लू रंग की होगी बाकी बच्चे क्या करेंगे, उसको ढूँढने की कोशिश करेंगे। और ये बात किसको पता होगी, आई स्पाई को पता होगी कि उसने कौन सी चीज़ ढूँढने को कही है। वो तो सिर्फ एक क्लू देगा कि वो चीज़ दिखने में ऐसी है और उसका कलर ऐसा है, बाकी बच्चे उसे ढूँढने की कोशिश करेंगे। Maybe it is pen, शायद वो एक पेन हो सकता है, एक चेयर हो सकती है, और इवन समवन एल्स शर्ट, या किसी की शर्ट भी हो सकती है जो कि ब्लू कलर की हो। If it's if it is tricky to guess the object right, the spy can give more clues. अगर मान लो ढूँढने में किसी को दिक्कत हो रही है, नहीं मिल रहा है, तो क्या होगा, जिसकी टर्न होगी वो और ज़्यादा क्लूज दे सकता है। मान लो किसी ने ब्लू कलर का कोई बॉक्स देखा तो उसने कलर तो बता दिया ब्लू, और बाकी बच्चे उसे ढूंढ नहीं पा रहे हैं भाई ब्लू कलर का, तो वो और क्लू मांगते हैं और बताओ, तो उसके लिए वो बता सकता है कि वो मतलब स्क्वायर का है, है ना, शेप्स भी बता सकता है। तो क्या होगा, मोर क्लूज दे सकते हैं। The child who guesses right becomes the new spy. तो ये जब तक ढूंढते रहेंगे, जब तक सारे बच्चे उसे ढूंढ नहीं लेंगे तब तक उसकी टर्न रहेगी। Keep playing, taking turns, being spies and guessing until everyone gets a chance to be the spy. तो सबकी धीरे धीरे करके टर्न आएगी और ऐसे जब तक सबकी टर्न नहीं आ जाती तब तक ये गेम चलता रहेगा। ठीक है, लेट अस स्पीक। अब देखिए इसके बारे में क्या दे रखा है। Read the following sentences. I spy a few stars in the sky. अब देख रहा होगा इसमें एस पी यहाँ दे रखा है, the word S spy begins with a स्प, है ना, आधा स और पा। The word stars begins with a स्ट, स्टार में स्ट से शुरू है। The word sky begin with a S K, यानी कि स्क इससे शुरू है। नीचे देखते हैं, now say these words aloud. देखिए इसमें कुछ वर्ड्स दे रखे हैं। फर्स्ट है star, stick, spin, storm, stair, skin, store, spoon, skate, stain, splash, sky. ये स्प, स्ट और एस के स्क से शुरू है सारे वर्ड्स। ओके, देखते हैं लेट अस लर्न। इसका ए है read the following words and circle the words that are around in the sky. तो ये बॉक्स दे रखा है, इसमें से आपको वो वर्ड्स ढूँढने हैं, उन पर सर्कल लगाना है जो आपको स्काई यानी कि आसमान में दिखाई देते हैं। फर्स्ट कौन सा है, स्टार्स पे सर्कल लगा है यानी कि आसमान में दिखाई देता है, सन भी दिखाई देता है, क्लाउड्स भी, कंप्यूटर नहीं, ये नहीं दिखाई देता, स्टॉर्म भी, bicycle no, flowers no, shoes भी नो, स्टोर नहीं, मून दिखाई देता है स्काई में, रेनबो यस, Stain no, rain yes और मंकी नो। ठीक है, जिन जो दिखाई देते हैं स्काई में उसमें सर्कल इस तरीके से लगाना है। क्वेश्चन नंबर बी है, add sun to the following words to make new words, write them in the space given. तो देखिए इसमें से ये कुछ वर्ड्स दिए हुए हैं। One has been done for you, एक आपको इसमें करके दिखाया हुआ है। तो ये वर्ड्स है, लाइट है, flower, rays, set, rise, glasses and day. तो इन सारे वर्ड्स के आगे सन लगाना है, ये लिखना है S U N sun, sun लगा के इनमें लिखना है। जैसे कि एक, एक आपके लिए करके दिखाया हुआ है ये वाला सनलाइट। अगला कौन सा है इसमें, फ्लावर है तो यहाँ लिख दिया मैंने सनफ्लावर। रेज है sun rays, set sunset, rise के आगे सन लगा दिया sunrise, glasses sun glasses, day यानी संडे। इन सब के आगे क्या लगाया है, S U N Sunday. ठीक है, आपका ये चैप्टर फिनिश हो गया है। एक बार इसको फिर से रीड करना, ये जो गेम दिखाया है उसे खेलने की कोशिश करना, इसके क्वेश्चन आंसर करना, न्यू वर्ड्स लिखने हैं, लर्न करने हैं। कुछ भी अगर आपको डाउट आता है तो आप इसमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।